नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए झारखंड का बहुत ही प्रसिद्ध ट्रेडिशनल दूध पीठा की रेसिपी, जिसे खपरकोड़ो, ढकनी डब्बा कई नामों से जानते हैं। बनाना बहुत ही आसान होता है, सिर्फ चावल और पानी से बनता है, बिना तेल बिना मसाले का, इसलिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान तरीके से मैंने इसे बताया। करते हैं आज इसकी रेसिपी।
khappar koddo roti बनाने के लिए सबसे पहले हमें चावल चाहिए भिगोया हुआ। तो मैंने यहाँ पे एक कप जो नॉर्मल राइस होता है ना, जिसे अरवा चावल भी कहते हैं, उसको मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगो लिया था। जब ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए इस तरह से बिल्कुल, तो इसे हम छान के ले लेंगे मिक्सर के जार में और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के इसका फ़ाइन वाला पेस्ट बना के तैयार करेंगे। बस ध्यान रखेंगे कि बहुत ज़्यादा इस बैटर को पतला नहीं करना, बिल्कुल गाढ़ा बैटर बनाएंगे, क्योंकि जब गाढ़ा रहेगा ना तभी हम इसको बाद में एडजस्ट कर पाएंगे। यदि एक बार पतला हो जाएगा तो फिर उससे वो रोटी नहीं बन पाएगा। तो बिल्कुल फाइन हो गया है, दरदरा भी नहीं रहना चाहिए, अच्छे से पीस लेंगे। और मिक्सी के जार में हम दो चम्मच जैसा गुनगुना पानी डालेंगे। इसमें जो पानी हम ऐड करेंगे ना वो ठंडा पानी नहीं, थोड़ा सा गुनगुना पानी लेंगे। और मिक्सी के जार में जो भी चावल का बैटर लगा हुआ था उसे हम निकाल के ले लेंगे। तो हमने यहाँ पे बस दो से तीन चम्मच जैसा पानी लिया है और उसको भी हम ऐड कर देंगे, जितना ज़रूरत होगा उतना ही ऐड करेंगे। तो ये जो चावल पीसा है ना वो काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा था, तो ये दो तीन चम्मच हमने पानी ऐड किया है। और इसकी जो कंसिस्टेंसी रहेगी ना वो कुछ इस तरह से रहेगी, जैसा मैं दिखा रही हूँ वैसा ही रखना। मतलब बहुत ज़्यादा पतला हो गया ना तो भी ये रोटी नहीं बनेगा, और बहुत ज़्यादा गाढ़ा होगा तो भी बहुत मोटा मोटा सा रोटी बनेगा। तो बिल्कुल इसका कंसिस्टेंसी इस तरह रहेगा, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना ज़्यादा पतला। ये बहुत ही परफेक्ट बनना ज़रूरी है। तो ये बैटर हमारा रेडी हो गया है, इसको हम साइड में रख देते हैं। और इसके लिए जो बर्तन आता है ना बनाने का, वो कुछ इस तरह से रहता है। ये मिट्टी का बर्तन रहता है और इसका जो ढक्कन है ना वो भी इस तरह मिट्टी का ही रहता है। तो ये मैं नया लेके आई हूँ, मुझे मैं जहाँ थी वहाँ पे मिल नहीं रहा था, बट यहाँ झारखंड आने के बाद यहाँ हर जगह पे मिल जाता है, क्योंकि ये हर घर में बनता है, हर ओकेजन हर फेस्टिवल में इसे बनाया जाता है, काफ़ी लोग पसंद करते हैं। तो इसमें हम ना दस मिनट पानी डाल के छोड़ देंगे, क्योंकि ये नया बर्तन है तो पानी थोड़ा एब्जॉर्ब करना होगा तो वो कर लेगा। फिर उसको इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और इसके बाद हम गैस पे रखेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे, मतलब लो से थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेम पे रखेंगे। फ्लेम का खास ध्यान रखना पड़ता है इस रोटी को बनाने में। और इसे हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब ये पूरी तरह से गर्म होगा ना तभी इसमें जो ढकनी पिट्ठा रोटी है या फिर ढक्कन डब्बा रोटी है वो परफेक्ट बनता है। अब चूँकि ये नया है ना इसलिए इसमें हम दो तीन बूंद घी का डालेंगे या फिर आप तेल भी डाल सकते हैं और अच्छे से एक टिश्यू पेपर से पोंछ लेंगे। हमें इसमें तेल घी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन चूँकि ये बर्तन नया है और ये चिपके नहीं, इसलिए हम पहली बार और लास्ट बार इसमें लगाएंगे और हम एक चम्मच बैटर डाल के देखेंगे। अभी बड़ा नहीं ज़्यादा बनाएंगे क्योंकि ये बर्तन नया है, तो इससे इजीली निकल रहा है कि नहीं, पक रहा है कि नहीं, ये देखने के लिए हम थोड़ा सा बैटर डालेंगे और ढक्कन बंद करके हम दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। और मैं बता रही हूँ कि देखिए ये जो ढकनी पिट्ठा है ना, ये अच्छा नहीं बना है, ये पहला वाला जो है वो ख़राब हो गया। और ख़राब होने का कारण बस यही है कि ये बर्तन अच्छे से गर्म नहीं हुआ था। तो इस बर्तन को हम अच्छे से गर्म करेंगे और उसके बाद हम जब पिट्ठा बनाएंगे ना तो वो दो दो तीन तीन मिनट में बहुत अच्छे से वो निकलता है और अच्छे से पक जाता है, फूल भी जाता है। और उसका बस एक ही निशानी होता है कि जब आप बैटर को डालेंगे, ढक्कन को बंद करेंगे, तो इसमें आप दो तीन बूंद पानी ज़रूर डालें इस तरह से, जिससे कि भाप बनेगा और ये पिट्ठा और ये रोटी जो है वो अच्छे से पकेगा और इसमें जालियाँ पड़ेंगी। और जब निकालेंगे ना तो वो अच्छे से निकला रहेगा यदि बर्तन पूरी तरह से गर्म रहेगा। तो यहाँ पे देखिए ये दूसरा पिट्ठा थोड़े से मेहनत में ये निकल आया है। पहला वाला तो पूरा ही कच्चा रह गया था, पका नहीं था। और इसका पकने का एक ही निशानी कि इसमें इस तरह से पूरी जाली आ जाती है, ये देखिए, और बहुत ही सॉफ्ट बनता है, अच्छे से फूल जाता है। तो इसी तरह से सारे पिट्ठा बना के तैयार करेंगे, यानी कि सारा रोटी बना के तैयार करेंगे। इसमें ना हमें तेल डालना है, ना घी डालना है और ना ही किसी तरह का मसाला का यूज करना है। इसे आप कई तरह से खा सकते हैं, वो भी तरीका मैं बताऊंगी। तो चलिए पहले फटाफट हम सारी रोटी बना के तैयार करते हैं। और एक कप चावल से लगभग सात से आठ रोटी इस साइज़ के बन के तैयार होंगे। तो बड़ा और छोटा अपने हिसाब से आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो ये हमारे झारखंड में बनता तो है ही, लेकिन आप कहाँ से इसको देख रहे हैं और आपके यहाँ ये बनाया जाता है कि नहीं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आपके यहाँ इसे किस नाम से जानते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए इतना पीठा मैंने बना लिया है, काफ़ी सॉफ्ट बनता है, जालीदार बनता है, अच्छे से फूलता है। बर्तन गर्म रहना चाहिए और फ्लेम का ध्यान रखेंगे तो सारी रोटी बहुत ही परफेक्ट बनेगा। बिल्कुल इस तरह से आप देख सकते हैं कितने अच्छे इसमें जालियाँ पड़ी हैं। और इसे आप सब्जी के साथ खा सकते हैं, किसी भी तरह के ग्रेवी वाली सब्जी के साथ, या फिर इसका एक और तरीका अपनाया जाता है जिसे मीठा पसंद है उस वो इसे दूध के साथ खाते हैं। उसके लिए क्या करेंगे कि दूध को हम पहले गर्म करेंगे। तो एक कप हमने दूध लिया है यहाँ पे और उसको हम अच्छे से बॉईल करेंगे, यानी थोड़ा गाढ़ा करेंगे। दस मिनट तक गाढ़ा करने के बाद इसमें हम डेढ़ चम्मच चीनी डालेंगे, थोड़ा इलायची का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा केसर के धागे डालेंगे ताकि इस दूध में एक अच्छा सा कलर आ जाए और टेस्ट भी आ जाए। और जब ये दूध ना गाढ़ा होके आधा रह जाएगा, यानी एक कप हमने दूध लिया था, आधा कप जब रह जाएगा तब तक हम इसे पका लेंगे। और यहाँ पे देखिए लगभग 10 से 15 मिनट का टाइम हो गया है और ये दूध बहुत अच्छे से गाढ़ा हो गया है। इस इस जगह पे हम फ्लेम को बंद करेंगे और इसमें हम जो रोटी है जो बना के रखे हैं उसको इसमें हम डिप करेंगे। तो आप यदि ज़्यादा रोटी बना रहे हैं, ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप ज़्यादा दूध बनाएं और उसको इस तरह से डिप करें, पाँच मिनट इसमें छोड़ें और उसके बाद इसको खाएं तो ये बिल्कुल रसमलाई का टेस्ट देता है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आपको नमकीन या फिर मीठा जो भी फ्लेवर पसंद हो वो आप इसके साथ खा सकते हैं इस तरह से। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। देखने में ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है। बट मेरा पर्सनल है, मैं पर्सनली मुझे नमकीन ज़्यादा पसंद है, लेकिन मीठा भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आज का ये झारखंड स्पेशल रेसिपी आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और ये बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स इसी तरह की नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my all videos, thanks a lot.